गाइज Memory Card एक ऐसी चीज़ है, अगर आपको इसकी सही नॉलेज ना होना तो आपका काफ़ी हद तक भारी नुकसान हो सकता है, क्योंकि हम जो भी डेटा शूट करते हैं, चाहे मोबाइल से करें, डीएसएलआर से करें, गोप्रो से करें, वो सारा डाटा कहाँ स्टोर होता है, वो होता है हमारे Memory Card में। तो आज मैं आपको तीन ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आपको अपने Memory Card के बारे में ज़रूर पता होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको वो पता होगी तो आप फ्यूचर में सेफ रहेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं इस वीडियो को शुरू और देखते हैं कौन सी ऐसी तीन चीज़ें जो आपको ज़रूर पता होनी चाहिए Memory Card के बारे में। तो सबसे पहली चीज जो आपको Memory Card के बारे में पता होनी चाहिए वो है, अगर आपका Memory Card करप्ट हो जाता है या फिर आपसे कोई भी फाइल गलती से डिलीट हो जाती है, चाहे वो फोटोज हो videos हो, तो आपने उस टाइम पे घबराना नहीं है। ऐसे बहुत सारे तमाम सॉफ्टवेयर हैं जिसकी मदद से आप अपना डेटा रिकवर कर सकते हैं और उन्हीं में से एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर है Wondershare का Recoverit, जिसकी मदद से आप अपनी फोटोज को, videos को या फिर कैसी भी फाइल हो आप अपने Memory Card से या फिर अपने कंप्यूटर से रिकवर कर सकते हैं। अभी कैसे काम करता है वो मैं आपको दिखाता हूँ।
तो guys Wondershare Recoverit data recovery software की बात करें तो इसमें तमाम फीचर आपको कमाल के मिल जाते हैं। तो यहाँ पे काफी सिंपल डिजाइन और क्विक प्रोसेसिंग आपको देखने को मिल जाती है। और सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि हम इसमें रिकवर क्या कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी कंप्यूटर क्रैश हो जाता है तो आप कोई भी डॉक्यूमेंट इससे रिकवर कर सकते हैं, फोटोज़ के सारे फॉर्मेट कर सकते हैं, ऑलमोस्ट जो भी यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, वीडियो कर सकते हैं, A V I, M O V, M P four, audio कर सकते हैं, मैसेज और ईमेल कर सकते हैं, और भी तमाम डाटा जो है गाइज आप इसमें आराम से जो है रिकवर कर सकते हैं। और हमारे Memory Card में एज ए फोटोग्राफर या फिर कंटेंट क्रिएटर मेनली डाटा होता है photos, videos के या फिर ऑडियो का, तो ये सारा डाटा गाइज आप इस सॉफ्टवेयर से रिकवर कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें सपोर्टेड डिवाइसेस की, तो सपोर्टेड डिवाइसेस काफ़ी तरह के, जैसे रिसाइकल बिन से अगर आपने कोई भी डाटा डिलीट किया वो आप रिकवर कर सकते हैं, Memory Card से कर सकते हैं, हार्ड ड्राइव से कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली कैमरा से करना चाहते हैं वो भी ये काफ़ी हद तक सपोर्ट करता है। फ्लैश ड्राइव होगी, यूएसबी ड्राइव होगी, पेन ड्राइव हो गई या फिर रिमूवेबल ड्राइव्स होगी, ये सारी तरह के जो सपोर्टेड डिवाइसेस हैं ऑलमोस्ट कनेक्ट कर लेता है और उसमें से जो है डेटा रिकवर करके आपको दे देता है। अब इसमें कुछ हमें डाटा लॉस सिनेरियो भी बताए गए हैं, जैसे एक्सीडेंटल आपने कोई डिलीट कर दिया या फिर आपने फॉर्मेट किया था अपने Memory Card को तो भी ये रिकवर कर देगा, या फिर आपने इम्प्रॉपर ऑपरेशन किया, मान लीजिए डाटा कॉपी आधा हुआ आधा नहीं हो पाया, फिर आपने आधा कॉपी करते हुए आपने Memory Card बाहर निकाल दिया तो डेटा करप्ट हो गया, तो इस तरह के सिनेरियो में भी ये सॉफ्टवेयर काफ़ी हद तक काम करता है। या फिर अगर आपके कंप्यूटर में वायरस है या फिर पावर चली गई एकदम से ऑफ हो गया, तो तमाम तरह के जो सिनेरियो है ऑलमोस्ट ये सॉफ्टवेयर कवर कर देता है और आपका जो डेटा अगर लॉस हुआ है वो काफ़ी हद तक कोशिश करता है बेस्ट से बेस्ट पॉसिबल में रिकवर करने की।
अब मैं गाइज आपको लाइव एग्जांपल दिखाता हूँ कि ये सॉफ्टवेयर किस तरह से डेटा रिकवर करता है। तो मैंने अभी जो है अपना Memory Card अटैच कर रखा है मैकबुक प्रो से, और मेरे Memory Card का नाम है EOS Digital, जिसमें एक ही फोल्डर है डेटा चेक के नाम से, जिसमें मैंने तीन फोटोज़ और एक वीडियो डाली है। तो अब मैं इसको कर देता हूँ यहाँ से डिलीट। तो मैंने यहाँ से डेटा चेक का जो फोल्डर है उसको कर दिया है यहाँ से मूव टू ट्रैश करके डिलीट, और ट्रैश से भी मैं इसको हटा देता हूँ, यहाँ से मैंने एम्प्टी ट्रैश कर दिया है। तो कम्प्लीटली जो है अब मेरा Memory Card खाली हो चुका है। अब मेरे को गाइज अगर इसको रिकवर करना होगा तो मैं इस सॉफ्टवेयर को खोलूँगा और यहाँ पे तमाम हमें फीचर देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ से जो है मैंने अपना एक्सटर्नल डिवाइस जो है, जो मैंने यूएस डिजिटल Memory Card लगाया हुआ है वो सिलेक्ट करना, तो ये मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये ऑटोमेटिकली जो है मेरी फाइल्स को सर्च करना शुरू कर देगा। तो ये भी फाइल सर्च कर रहा है और फिर मेरे को सर्च करके सारी फाइल दिखा देगा कि कौन-कौन सी फाइल्स इसमें जो है रिकवर हो सकती है।
सो गाइज इस सॉफ्टवेयर से मैंने जो है अपना सारा डाटा जो है रिकवर कर लिया है। फ़ोटोज़ मेरे को ग्यारह सौ पचानवे फ़ोटोज़ दिखा रहा है और मज़े की बात तो ये है कि इस सॉफ्टवेयर ने पुरानी से पुरानी फ़ोटोज़ भी मेरे को दिखा दी है। तो बट मेरे को जो मैंने लास्ट फोटो कॉपी करके डिलीट करी थी वो थी ये वाली और ये थी और ये फाइल थी। तो एग्जाम्पल के लिए अब मैं इन्हें कर लेता हूँ रिकवर, क्योंकि मेरे को थोड़ी बहुत फाइल ही रिकवर करनी है ताकि आपको आइडिया हो जाए। तो ये अब मेरे से पूछ रहा है कहाँ पर रिकवर करवानी है, तो मैं अपने जो है डेस्कटॉप पर रिकवर करवा लेता हूँ इस नेम से। तो सेव करके जो है अब ये रिकवर करनी शुरू कर देगा और जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि तीन फाइलें जो है मैंने रिकवर कर ली है। तो इतनी फाइल काफ़ी आपको समझाने के लिए। और अब मैं ओपन फोल्डर करता हूँ तो यही जो मैंने फ़ोटोज़ डिलीट करी थी ये अब वापस से रिकवर हो चुकी है। हालांकि वो तीन फ़ोटोज़ थी बट मेरे को ढूंढने में काफ़ी टाइम लग रहा है तो मैंने दो ही कर दी। आपको टाइम लगेगा बट आपको जो है सारा डाटा देखने को मिल जाएगा। और ये जो डाटा आप नीचे की तरफ देख रहे हैं ये काफ़ी पुराना डाटा है, बहुत ज़्यादा पुराना डाटा है, फिर भी ये आराम से रिकवर कर पा रहे हैं। तो काफ़ी इंप्रेस हुआ मैं इस चीज़ को भी देखकर।
दूसरी चीज़ गाइज, आपको Memory Card के बारे में ये पता होना चाहिए कि always choose memory card according to your camera need. बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होता कि उनके Memory Card में कितनी कैपेसिटी है हाई स्पीड की, या फिर रीड और राइट स्पीड कितनी है, या फिर आपके डीएसएलआर के हिसाब से वो Memory Card ठीक है या नहीं है। अगर आपका Memory Card डीएसएलआर के हिसाब से ठीक नहीं होता तो आपका कैमरा जो है स्लो प्रोसेस करता है, हीट करता है या फिर हैंग होना शुरू कर देता है, मतलब सही से परफॉर्म नहीं कर पाता क्योंकि उसको Memory Card से सही फास्ट स्पीड नहीं मिल रही होती। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपके डीएसएलआर के लिए बेस्ट Memory Card कौन सा है अकॉर्डिंग टू your DSLR, तो गाइज उस वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप उस वीडियो से काफ़ी हद तक ये चीज़ जान सकते हैं कि कौन सा Memory Card आपके कैमरा के साथ बेस्ट जाएगा। थर्ड थिंग है guys, using cheap quality memory card reader. देखो गाइज, अगर आप Memory Card अच्छा खरीद रहे हैं और अगर आपके पास Memory Card रीडर अच्छी क्वालिटी का नहीं है तो कोई फायदा नहीं है आपका महंगा और अच्छा कार्ड लेने का, क्योंकि कार्ड रीडर एक ऐसी चीज़ है जो आपको Memory Card के डेटा को रीड करेगी, कॉपी करेगी और आप जहां भी उसे कॉपी करवाना चाहते हैं वहां फास्ट स्पीड से करवाएगी। तो ऑलवेज चूज बेस्ट क्वालिटी का Memory Card रीडर। अगर आपका memory card reader cheap quality का है, अच्छी क्वालिटी का नहीं है, तो आपका Memory Card के करप्ट होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। और इसके अलावा आपका Memory Card की जो लाइफ है वो भी कम हो जाती है क्योंकि आप उसको सही क्वालिटी का हार्डवेयर प्रोवाइड नहीं करके देते। तो कभी भी इन चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ आपने नहीं करना। अगर आपने Memory Card अच्छी क्वालिटी का खरीदा तो आपको Memory Card रीडर भी बढ़िया क्वालिटी का खरीदना है। और ये सारे जो भी मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ, Memory Card, Memory Card का रीडर, इन सब का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ से इन्हें परचेज करके काफ़ी हद तक अपना वर्क फ्लो प्रोफेशनल और हाई स्पीड कर सकते हैं। तो गाइज इन तीन बातों का आपने हमेशा ध्यान रखना है Memory Card से रिलेटेड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना। Wondershare Recoverit जो सॉफ्टवेयर मैंने आपको बताया उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।